हेलो दोस्तों स्वागत है आप सब का मेरे यूट्यूब चैनल रोहिनी क्लासेस में तो आज हम क्लास 11 की पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर 5 देखने जा रहे हैं हमने प्रीविएस पार्ट में सौरी प्रीविएस चैप्टर में हमने जो है कारेपालिका के बारे में डिटेल म में स्टाडी किया था और अगर आपने वो चैप्टर ना देखा हो तो माई बटन पर उसका लिंक दे दूंगी आप जरूर विजिट करिएगा और आज हम बात करेंगे विधाइका के बारे में यानि कि हम आज जो है भारत के संसत के बारे में पारलिया मिंट के बारे में ब करेंगे इनकी शक्तियों के बारे में देखेंगे किस प्रकार काणून बनाये जाते हैं इसके बारे में हम de gef musste कर दे करेंगे तो जलिए बिना इसके अ परिचह के बारे में भी हम बात कर लेते ह। हम जो है निकिphase जन्ता दोरा निरवाचित होती है यानि कि जनता ही उनको चुनती है और जनता के प्रतिमिधी के रूप में ये कार्य करती है और इस अध्याय में आप ये देखेंगे कि निर्वाचित विधायकाई जो है न वो किस प्रकार कार्य करती है और लोकतांत्रिक सरकार को बनाय रखने में कैसे मदद करती है आप भारत में संसद और राज्यों की विधाईकाओं की संरशना और कार्यों और लोकतांत्रिक शासन में उसके महत्यों का अध्यायन करेंगे ठीक है थोड़ा सा अगर मैं आपको बताऊं तो हमारे भारत में देखिए दिवी सदनी विवस्था है यानि कि दो सदन है भारती संसद जो है राष्टपती और दो सदन यानि कि लोकसभा लोकसभा यानि कि लोगों को सदन राजसभा यानि कि राज्यों की परिशद होते है ठीक है और राष्टपती के पास न संसद के दोनों सदनों में से किसी भी सदन को बुलाने या फिर स्थागित करने या फिर जो है लोकसभा को भंग करने की शक्ती प्राप्त है तो भारती संसद जो है का संचालन संसद भवन में होता है ठीक है जो कहां है नई दिल्ली में स्थित है और राजसभा राजसभा को कहा जाता है उच्छ सदन और लोकसभा को कहा जाता है निम्न सदन कभी-कभी एक्जाम मे कहीं भी लोग सभा के लिए निम्न सदन और राज्य सभा के लिए उच्छ सदन का प्रयोग नहीं हुआ है अब देखे अब जब आप इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो आपको निम्न लिखी चीजों के बारे में जानकारी होगी ये भी देख लिजे आपको ये जानकारी होगी कि विधायका का महत्रों क्या है दूसरी चीज आपको ये पता चलेगी कि संसत के कारे और शक्तिया क्या है तीसरी चीज आपको ये पता चलेगी कि कानून कैसे बनता है चोती चीज चीज संसद जो है कारइपालिका को कैसे नियंत्रित करती है और पाज़वी चीज संसद अपने उपर कैसे नियंत्रन रखती है तो चलिए स्टार्ट करते है और इन सारे question का answer जो है ढोलने का प्रयास करते है इस chapter को पढ़ने के माध्यम से तो सबसे पहला question ये उठता है कि हमें संसत चाहिए क्यों चाहिए हमें संसत संसत की क्या आन पड़ी है लोगतंत्र में अब सभी को पता है कि भारती लोगतंत्र में संसत जो है जनता की सर्वोच प्रतिनिदी संसता है जनता का प्रतिनिती कौन करती है संसद लोकतंत्र में यही तो है और इसी माद्यम से आम लोगों की संप्रबता को अभिवक्ती मिलती है तो संसद ही इस बात का प्रमाण है न कि हमारी राजनीतिक व्यवस्था जो है जनता सबसे उपर है उसमें यानि कि जनता का मत, जनमत सर्वो परी है ठीक है, इतनी बात आपको ध्यान रखना है यानि कि संसदिय शब्द का अर्थ ये हुआ कि ऐसी लोक तंतरात्मक, राजनीतिक व्यवस्था है जहां सर्वो चसक्ति लोगों के प्रतिनिधियों के उस निकाय में नहीं थै जिसे कहते हैं 파दलियामेंट संसद ठीक है याने कि भारत के संविधान के अधीन जो है ना संगीय विधान मंपल को संसद कहा जाता है ये एक ऐसी धुरी है एक ऐसा पोल है जो देश के शासण की नीव है ठीक है कि राज्यसभा और लोगसभा से मिलकर बनी होती है कई बार ये question भी पूछ चुका है कि भारती संसथ जो है किस से मिलकर बनी होती है तो राष्टपती और दो सदन राज्यसभा और लोगसभा ठीक है अब देखें विधाय का कीवल कानून बनाने वाली संसथा नहीं है इसके अनेक महत्पून कारियों से कानून बनाना भी एक कारी है इसका ठीके ये जो है ना सभी लोकतांत्रिक राजनीतिक प्रक्रियाओं का केंद्र है और संसथ में बहुत से द्रिश्य देखनों को ऐसे मिलते हैं संसथ सदन में आप देखते होंगे बहस होती है ठीके बहिरकमन ह बिरोध होता है प्रदर्शन होता है सर्वसम्मत plyığını सह्योग जीवन रखते हैं इसमें प्रतिनिधित वाली कुषन और प्रभावी विधायका के बिनाना सच्चे लोगतंत्र की कलपना ही नहीं की जा सकती अब आप देखिए कोई कानून आया ठीक है कोई कानून आया अब उस पे जो है राजसभा और विधान सभा जिसके बारे में आगे हम देखेंगे उसके बारे में चर्चा होगी ठीक है कि हमें जनता में हम ये चीज ये कानून जनता में इंप्लिमे ओवनियूत में और किसके लिए होती है इस चीज़ें हैं जनता के लिए अब लिए जण प्रतीनिधियों उत्तर्दायत करती और में एकता और है लेकिन एक बात और इसके बावजूद अगतिकांस जो लोग तंत्र मेना कारे पालिका के मुगाबले विधाइकाएं अपना महत खोती जा रही है भारत में भी यह हाल है भारत में भी मंत्री मंदल नीति निर्माण का पहल करता है शासन का एजेंडा करता है और उसे लागू करता है अब इससे जो है कुछ हालोजकों को यह कहने का मौका मिल गया है कि संसत का हरास हो गया है लेकिन अत्यांत जबाब दे रहे हैं उससे में संतुष्च हूं या नहीं और यह संसत की लोगतांत्रीक शंपटा का एह्षास कराता है और यह वाद गरने की सकती भी प्रदान है अब question ये रेज हो रहा है कि संसद में दो सदनों की क्या वशक्ता है एक सदन से भी तो काम हो सकता है तो इसके बारे में हम एंसर जाने की कोशिस करते हैं देखिए हमारी राश्ट्री विधायका का नाम क्या है संसद पार्लियमेंट और राज्यो फाली तो भारती संसतथ में राज्य सभा और दूसरी सदन को कहा जाता है लोक सभा सम्मिधान ने राज्यों भी विकल्प दिया कि वह चाहें एक सदनात्मक विवस्था रखे चाहे दौई सदनात्मक विवस्था रखे ठीक है लेकि एक बाद और जान लीजे बहुत important point है कि अब केवल सात राज्यों में ही दौई सदनात्मक विधाय का है और कई बार राज्यों के कोड़े देश जो है प्राया द्वी सदनात्मक राश्त्री विधायका चाहते हैं ताकि क्या हो ताकि वेए अपने समाज कے सभी वर्गो और देश जि सोस्क्राव Предत Count All The प्रतेक निर्णाय जो भी निर्णाय लिये जाते हैं एक सदन द्वारा वो दूसरे सदन के निर्णाय के लिए भेजा जाता है यानि कि इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ कि प्रतेक विधेयक जो भी विधेयक कानून होते हैं जो नीती होती है इन पर कितनी बार व मैं पुनर विचार गया और उसे इंप्लिबेंट कर दिया गया है पहले व लोग सभा में यह तो पहले राज़य सभा में आएगा फिर लोग सभा में ठीक है और इससे हर मुद्धे को ना दो बार जाचने का मौका मिलता है और यदि एक सदन जल्दी बाजी में कोई ने ले लेता है तो दूसरे सदन में बहस के पहले बात करते हैं राज्य सभा के बारे में इसके बारे में जो है इसके बाद हम देखेंगे लोग सभा के बारे में ठीक है देखे जैसा कि इसके नाम से यह आपको परचीत होगा राज्य सभा यानि कि राज्यों की परिशद ठीक है और यह जो है ना इनका जो यह जो सेलेक कि चुन्य होई विधायक करते हैं जंता नहें करते हैं इनका अप्रत्यक रूप से होता है ठीक है विधायक करते हैं और प्रत्यक राज़ प्रतिनीद्पीस की संख्या ज्या तरत देखाकर तो durch panselle सब्सक्राइब नियुक्ति अब देखा जाए तो राज्य सभा में जो है 31 सदस्थ है इसी प्रकार अगर मड़ीपूर मिजोरम सिक्किम तुरुपुरा इन सब छोटे राज्यों में देखा जाए तो केवल एक सदस्थ है ठीक है आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश में प्रतिनिधित्य करती है अभी मैंने बताए कि इसका निर्वाचन अप्रत्यक्षिवीदी से होता है और किसी राज के लोग राज की विधान सभा के सदस्येंगों को चुनते हैं दू-ती सभान्य सभा यानि कि राजिसभा में प्रतिनिधित्यु के लिए दो सद्धाम्तों का प्रयोग चैयल सकता है एक तरीका यह सकता है कि देश के सभु हो सकता है उनकी जन्संक्या के अनुपात में असमान प्रतिनिधित्य दिया जाए यानि कि कहने का तात्य पर यह कि दूटी सदन में ज़्यादा जन्संक्या वाले छेत्र को ज़्यादा और कम जनसंक्या भाले शेत्र को कम प्रतिनिध्यृत्यृत्य अधिस सबसे जढ़ाराजयुग की सिट। अमेरिका की रेफ्रेंस में अगर बात करें तो अमेरिका की दिती सदिन जिसे सिनेट के नाम से जानते हैं में प्रत्येक राज्यों को समान प्रतिनिधित्यों दिया गया है और ये सभी राज्यों में समानता इस्थापित करता है लेकिन इसका अर्थ ये भी तो हो सकते हैं कि चोटे राजों को बड़े राजों के बराबारी प्रति निद्धित्यों मिलेगा तो हमारी जो है राज्य सभा के लिए इस अमेर की प्रति निद्धित्य परणाली से अलग तरीका अपनाया गया है बात करेंगे अगर सम्विधान की चौथी अनसूची में तो चौथी सची केडिव में दिया गया एकि राज्य की चेडि निर्वाचित होने वाले सदस्यों की संक्राइन की गई है और यदि हम राचिसवा के प्रतिनिधित के लिए अमेरिका की समान प्रतिनिधित के प्रडाली का प्रयोग करें तो क्या होगा आप देखे, मडिपूर्ट, तृपूरा, मैजोरुह में कितनी कम संख्या हैं और वहां पर समान प्रतिनेदित्च उत्तरप्रदेश के बराबर मिल झाये तो क्या ये जाया है this आप देखे कि उत्तरप्रदेश में जो है कितने लाकस distributor संविधान निर्मातान ऐसी विसंगति से बचना चाहते थे ठीक है कोई भूल चुक ना हो और यहाँ ज्यादा जनसंख्या वाले राज्यों को अधिक और कम जनसंख्या वाले राज्यों को कम प्रतिनिदित्व दिया गया है और इस प्रकार आप सभी को जैसा कि मैंने अभी पता है कि उत्तर प्रदेश को 31 और चोटे और कम जनसंख्या वाले सिक्किम को राज्यसभा में एक सीट दी गई है एक चीज़ और जा लीजिए कि राज्यसभा में सदस्यों को ना 6 वर्ष के लिए निर्वाचित किया जाता है और एक चीज़ और राज्यसभा में 250 तक सद सदस्य हो सकते हैं जिसमें जो में इसमें राष्यपती द्वारा मनोनीत 12 सदस्य करता है और 238 सदस्य राज्यों और संग्यक्राज्यशेत्रों से च्छुने सदस्य होते हैं और इस समयना राज्यसभा में 245 सदस्य है और इन में से 233 सदस्य जो है वो निर्वाचित है और 12 सदस्य जो है वो मनोनी थे किसके द्वारा राष्ट पती के द्वारा छे वर्स का इनका कार्यवध ही होता है और उपराष्ट पती जो है संसत के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा निर्वाचित होता है य राज्सभा के सभी सदस से अपना कार्यकाल एक साथ पूरा नहीं करते ये बिद्यान रखना है जिस प्रकार लोगसभा बना कार काल सभंगर करते हैं किस प्रकार चुनाओं और इस इस तरह राजसभा कभी पूरी तरीके से भंग नहीं होती इसलिए इसे सथाइस सदन के रूप में भी जानते हैं ठीक है यह चीज है अब इस विवस्था का लाब क्या है लाब यह है कि जब लोक सबापंग होती है ना और चुनाव होने बाकी होते तब क्या होता है तब रठक बुलाई जा सकती है और जरूरी मामलों को निपटाया जा सकता है तो निर्वाचित सदस्यों के अत्रिक्त राज्यसभा में 12 सदस्य मनोनीत होते हैं और किनको मनोनीत करता है राष्टपती ये भी चीज ध्यान रखे जिन्होंने साहित्य विज्ञान कला समास सेवा के छेदर में विशेश उपलब्धी हासिल की हो उसे राष्टपती द्वारा मनोनीत किया जाता है ये तो थी राज्यसभा की बात अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा लोक सभा के बारे में जैसे कि मैंने आपको बताया कि भारत्री संसत का जो है ये नेचला सदन है ठीक है और भारती संसत का उपरी सदन कौन था राज्यसभा तो लोग सभा जो है सार्वभाव में वयस्क मतादिकार के आधार पर लोगों द्वारा प्रत्यक्ष चुनाओ द्वारा चुने हुए प्रतिनिदियों से गठित होता है भारती संविधान के अगर मैं बात करू तो इसके अ 530 सदस जो है ये विभिन राज्यों के और 20 सदस से केंदर सासित प्रदेशों का प्रतिनिदित्व करते हैं 1952 से लेकर 2020 के भीचना भारत सरकार की सलापर भारत के राश्टपती जो है आंगल भारती समुदाय दो ध्यान रखेंगे दो सदसे जो है अत्रिक्त सदसे मनोनीत क करते हैं कौन राष्टपती ठीक है जिसे 140 सम्मिधान संसोधान अधिनियम 2019 द्वारा जनवरी 2020 में समाप्त कर दिया गया और आज आज अगर अगर अट प्रिजन टाइम के बात करें तो लोकसभा में कुल सीटों की संख्या है कितनी 550 ठीक है थोड़ा सा अगर मैं इसके इत लोकसभा 1952 भारती राष्ट्री कॉंग्रेस 364 सीटों के साथ जीत हांसिल करके सत्ता पहुंची और इसके साथ ही जवाहल लाल नहरू जो है वह पहले प्रधान मंत्री बनाए गये और कितने प्रशत मत मिले इन है 45% तचीज ध्यान रखिए तो देखिए लोकसभा और पूरे देश को और विधान सभा चुनावों के लिए किसी राज को लगभग समान जनसंख्या वाले निर्वाचन छेत्रों में बाट दिया जाता है और प्रतेक निर्वाचन छेत्र से एक प्रतिनिधी चुना जाता है चुनाव जो है सार्वभॉमिक वयस्क मतादिकार के नहीं बताऊंगी है कि अच्छी तरीके से जब चुनाओ चैप्टर पढ़ाय है तो प्लीज आप चुनाओ चैप्टर देख किया आए तबही आपको यह चैप्टर बहुत अच्छी तरीके से समझ में आएगा देखें जिसमें प्रत्येक व्यक्ति के मत का मुल्य दूसरे व्यक्ति के मत मूले के बराबर होता है यानि कि प्रत्येक व्यक्ति के मत की वेल्यू एक होती है ठीक है और इस समय लोकसभा के 543 निर्वाचन शेतर है और ये संख्या जो है 1971 की जनगर्णा से चलती आ रही है ठीक है तो लोकसभा के लिए सदस्यों को 5 वर्ष के लिए चुना जाता है लेकिन यदि कोई दल या दलों के गठबंदन सरकार ना बना सके और प्रधान मंतरी राष्टपती को लोकसभा भंग कर नए चुनाओ करने की सला दे तो लोकसभा को 5 वर्ष से पहले भी भंग किया जा सकता है जैसे कि मैंने आपको पताया था कि राज्य सभा कभी भंग नहीं होती प्रतेक 6 वर्ष में एक तिहाई सदस्यों का जैसे उसमें अप्रत्यक्ष चुनाओं होता है इसमें 5 वर्ष से पहले भी भंग हो सकती है तो जो धन विधयक होता है ध्यान रखेंगे जो धन विधयक होता है इसका ये जो है पारित करने में निर्णायक सदन कौन है लोकसभा ठीक है और जब राश्ची आपात काल होता है तो इसको जारी रखने वाला प्रस्ताव जो है केवल लोकसभा में ही लाया जाता है और पास किय जाता है तीसरी शक्ति मंत्री प्रशत केवल लोक सभा के प्रतिए उत्तराई होती है यानी कि अब मेस्प्राकार के विरुद्दे केवल यहीं लाया जाता है और लोक सभा जो है अपने निर्वाचित सदस्यों में से एक सदस्य को अपने अध्यक्षवा यानिकी speaker के रूप में चुनती है ठीक है कार्यय को संचालन होता है पुरा यह अध्यक्ष की सहाथा उपा अध्यक्ष करती है जिसका चुनाव भी लोकसभा के निर्वाचित सदस्ट यहीं करते हैं अब लोगसभा अध्यक्ष यह कार्य की बात करूं तो लोकसभा के अध्यक्ष जो है अध्यक्षता करता है और उसमें जो है अनुसास अन गरिमा प्रतिष्ठा बनाए रखना उसी का कार्य है और वह जो है लोकसभा में सच्छी वाले का प्रशाशनिक अध्यक्ष होता है किन्तु भूमिका के रूप में वह न्यायाले के समक्ष उत्तरदाई होता है तो इतनी चीज़े मैंने आपको बता दी लोकसभा और राजे सभा के बारे में आई होप आप कुछ रह नहीं गया है ठीक है आगे के पार्ट में हम देखेंगे संसत क्या करती है याने कि संसत के कारेों के बारे में हम detail में अगले पॉर्ट में देखेंगे लोगसभा और राज़शभा आपको पता चल गई होगी विधाई का किससे मिल के बनी होती ये भी आपको पता चल गया होगा तो कैसा लगा वीडियो जरूर आप मुझे comment box में बताएं चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो जरूर कर ले यह बहुत ही बेनिफीशियल आपके लिए ठीक है कई सारे पेपर सो रहे हैं सारे पेपर जो है एंसी आटी फोकस्ट है और आप लोग एंसी आटी पढ़िए आप मैं दावा करती हो कि आपके कोई क्वेस्चन बाहर नहीं काड़ी को विराम देती हूं थेंक्यू वेरी मच्च